दोस्तो जब कुछ समझ ना आए तो बनाए आलू की या बिलकुल नए तरीके की अनोखी सबजी जिसे खाते ही बड़े हो या बच्चे उल्लिया चाट जाएंगे जी हा दोस्तो आज मैं आपके लिए लेकर के आ गई हूँ आलू की एक ऐसे अनोखी सबजी जिसे खाने के बाद आप सारे पुराने तरीके भूल जाएंगे तो चलिये से बनाने स्टार्ट करते हैं इसके लिए सबसे पहले लेना है आपको एक मिक्सिका जार जार में डाल लेंगे एक मीडियम साइस का कच्चा आलू जिसे मैंने छील करके अच्छे से धोल लिया है छोटे छोटे पीसेस में इसे कट करके जार में डाल लेंगे आलो को जाल में कट करके डालने के बाद इसमें डाल लेंगे एक इंच अदरकर टुकड़ा चार से पांच लैसुन की कलिया लैसुन नहीं खाते हैं तो इसे स्किप कर सकते हैं साथ ही में जायेगे इसमें थोड़ा सा हरा धनिया अब हम जार में डालेंगे आधा कप के जितना पानी पानी दाने के बाद इसे हमें बहुत अच्छे से बिल्कुल फाइन पीस लेना है तो दोस्तों ये बहुत अच्छे से पेस चुका है इसे एक बोल में ट्रांसफर कर लेंगे इसका कलर आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा आया है अब हम इसमें आट कर देंगे आधा कप बेसन अब हम बेसन को इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे बिल्कुल नई बहुत ही चटपटी अनोखी रिसिपी ये फ्रेंड्स चैनल पे रहे हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को एंट तक पक्का देखें तो यहाँ पे जो बैटर हमने त्यार गिया है ना फ्रेंड्स वो थोड़ा सा मुझे पतला लगा इसलिए मैंने इसमें एक बड़ा चमच बेसन और आट कर दिया है थोड़ा सा थिक बैटर चाहिए हमें इसका तो अब जो है बैटर की कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट हो गई है अब हम इसमें आट कर देंगे चुटकी भर बेकिंग सोडा यह ऑप्शनल है इससे बहुत ही ज़ादा सॉप्ट और स्पॉंजी बनती हमारी बढ़िया और साथी में जाएगा इसमें स्वाद अनुसा नमक थोड़ा सा हिंग आट कर देंगे क्योंकि इसमें बेसन है और थोड़ा सा जाएगा इसमें हल्दी पाउडर मिक्स कर देंगे बहुत अच्छे से सस्ते में बनने वाली ये सबजी लगने वाली है आपको शाही पनीर कड़ी से बहुत ही ज़ादा टेस्टी तो दोस्तों मैंने इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है बैटर हमारे तयार हो चुका है यहाँ पर लेंगे एक पाईपिंग बैग और इसमें डाल लेंगे सारा बैटर क्योंकि हम इस पाईपिंग बैग कहीं उस करके बढ़िया बनाएंगे आलो की सिंपल तरीके से बनाई हुई रेसिपी खाखा के हो चुके हैं बोर इस रेसिपी को आप मेहमानों को जब खिलाएंगे ना तो वो इसकी ताईप करते नहीं ठकेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों मैंने पाईपिंग बैग के अंदर सारा बैटर फिल कर लिया है इसे हम अभी ऐसे ही छोड़ देते हैं सबसे पहले इसकी ग्रेवी तयार करेंगे तो यहाँ पर एक कड़ाई को मैंने करम कर लिया है इसमें आट कर देंगे 2-3 बड़े चमच तेल तेल के गरम होते ही सबसे पहले तेल में आट कर देंगे इसका कलर हलका सा ब्राउन हो गया है इसी तरह से में प्यास को अच्छे से भून लेना है जैसे ही प्यास भून जाए इसमें डाल देंगे 2 medium size के पीसे वे टमाटर टमाटर को भी इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे टमाटर के साथ ही इसमें आट कर देंगे एक बड़ा चमच लहसर अद्रक जिसे मैंने ग्रेट करके लिया है आप यहाँ पे पेस्ट कप इस्तिमाल कर सकते हैं अब इसमें कुछ सुखे मसाले भी आट कर लेते हैं जैसे कि एक बड़ा चमच धनिया पाउडर एक बड़ा चमच लाल मिल्च का पाउडर आदा चूटा चमच जाएगा इसमें हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसाल जाएगा नमक मिक्स कर लेंगे मसालो को साथ में मेड़ा फ्लेम पे थोड़ी देर इसे भून लेंगे इसके बाद हम इसमें एक कप पाणी आट कर देंगे और इसे ढखकर पकने देंगे तो देखिए पाच मिनट तक मसाली को मेड़ा फ्लेम पे मैंने अच्छे से ढखकर पका लिया है मसाला बहुत अच्छे से भून चुका है तेल देख सकते हैं इसने छोड़ दिया है तो अब हम फ्लेम को बिल्कुल लोग पे कर देंगी और इसमें आट कर देंगी आधा कप दही तो यहाँ पे दही को फैट कर लेना है आपको और धीमी आज पे दही को लगतार चलाते वे भून लेना है जब तक कि इसमें उबाल ना आ जाए नहीं तो दही फट सकती है तो देखिए दही को मैंने अच्छे से भून लिया है इसमें उबाल आ चुका है और काफी अच्छी हमारी ग्रेवी तेयार हो चुकी है हमारी ग्रेवी यहाँ पे बहुत ज़्यादा थीक हो गई थी तो मैंने इसमें आदा कप पानी आट करके इसे थोड़ा सा पतला कर लिया है क्योंकि अब हम इसी ग्रेवी के अंदर बनाएंगे बढ़ियां तो यहाँ पे पाइपिंग बैक का नोजल मैंने कट कर दिया है और इससे हम इसी में थोड़ी थोड़ी जगा छोड़ते वे बढ़िया बना लेंगे बहुत यह असानी से हमारी बढ़ियां तयार हो चाती है तो यहां पर gravy के उपर मैंने बड़ियां बना लिए है छोटी-छोटी सी piping bag नहीं है तो किसी भी आप फैली कर इस्तेमाल कर सकते हैं बहुत जादा नहीं पकाना है ढखकर पकाएंगे सिर्फ एक मिनट के लिए एक मिनट के बाद आप देख सकते हैं बड़ियां अच्छे से पककर सेट हो गई है हलके हाथों से एक बड़ चला लेंगे बड़ियों ने पानी अब्सोर्ब कर लिया है तो इसमें आदा ग्रस पानी आड़ कर देंगे पानी डालने के बाद इसमें डाल देंगे आदा चोटा चमच गरम मसाला बाती में अड़ कर देंगे इसमें बारी कटावा हरा धनिया और मिक्स कर लेंगे हलके हाथों से तो यहाँ पे हमारी गरी काफी अच्छी लग रही है दो मिनट तक फिर से धखर पका लेंगे और दो मिनट पकने के बाद आप देख सकते हैं कि कितनी अच्छी सी हमारी यहाँपे गरी वाली सबजी त्यार हो चुकी है जो कि इतनी ज़्यादा टेंटिंग लग रही है इतनी ज़्यादा टेंटिंग लग रही है कि अच्छी अच्छी रेसिपी इसके सामने फेल है यह देखिए बहुत ही लजीज हमारी यहां पे आलो की मज़दार नई तरीकी की अनोखी सब्जी तयार हो चुकी है चलिए ङसे शब्आ कर लेते हैं तो फ्रेंट्स तैयार हो चुकी है आलो की अनोखी सब्जी जिसे हमने बिल्कुल अनोखी तरीके से बनाया है कोई सब्जी जब समझना आए कि क्या भनाए तो आलो की यह रेसिपी बनाकर सब को चौका सकते हैं आप इस सबजी का मज़ा आप राइस पराठे दोनों के साथ ले सकते हैं उमीद करते हैं रेसिपी काफे ज़्यादे आपको पसना आई होगी आई है तो वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें सब बाइ गाइस वीडियो तिल दें टेक क्यों थैंक्स पचिक मा वीडियो थैंक्यों सो मच